Hi guys, welcome you all once again. So आज की इस वीडियो में हम लोग Timer 2 के नॉर्मल मोड को देखेंगे। इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा, अगर आपने इससे प्रीवियस वीडियो को नहीं देखा है आप उसको एक बार ज़रूर से देख लीजिएगा, क्योंकि उस वीडियो में मैंने Timer 2 के बेसिक कंसेप्ट्स को कवर किया है। सेकेंडली, आप में से बहुत सारे लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख रहे थे कि आपको डेवलपमेंट बोर्ड्स की ज़रूरत है। सो डेवलपमेंट बोर्ड से अगर आपकी रिलेटेड कोई क्वेरीज हैं तो आप मुझे इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। फिलहाल हम लोग अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हम लोगों के नॉर्मल मोड के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। वन बाय वन इसको हम लोग कवर कर लेते हैं। ओके, सो नॉर्मल मोड में हम लोगों का जो काउंटिंग है उसकी डायरेक्शन हमेशा इंक्रीमेंटिंग रहेगी, मतलब कि इनिशियल जो आपकी वैल्यू है वो ज़ीरो होगी और ये जो वैल्यू है इंक्रीमेंट होगी। अगर आपकी फर्स्ट यहाँ पर क्लॉक पल्स आई तो आपकी जो वैल्यू है वो ज़ीरो से वन होगी, फिर टू होगी, थ्री होगी एंड सो ऑन, ये आपकी जाएगी 255 तक। ओके, और जब भी आप लोगों के Timer की वैल्यू टॉप लेवल पे पहुंचती है, मतलब कि जब भी आपके Timer की वैल्यू ज़ीरो एक्स एफ एफ या फिर 255 हो जाती है, उस कंडीशन में हम लोगों का Timer जो है अपनी वैल्यू को 255 से रीसेट करके ज़ीरो ज़ीरो कर देता है और इस चीज़ को हम लोग बोलते हैं Timer ओवरफ्लो। ओके, और नॉर्मल मोड में जब भी आप लोगों का Timer ओवरफ्लो होगा तो उस कंडीशन में हम लोगों का Timer काउंटर ओवरफ्लो फ्लैग, जिसको हम लोग टी ओ वी टू भी बोलते हैं, ये फ्लैग बेसिकली सेट हो जाती है। और ये फ्लैग बेसिकली सेट कब होगी, देखिए, जिस क्लॉक पल्स के साथ आपके T C N T zero की वैल्यू 255 से 0 होगी, उसी क्लॉक पल्स के साथ हम लोगों का ये जो टी ओ वी टू है वो 1 सेट हो जाती है। और यहाँ पर आपको ध्यान देना है, ये जो टी ओ वी टू है वो बेसिकली एक नाइन्थ बिट की तरह बिहेव करती है और इस बिट को हम लोग यहाँ पर क्लियर खुद से नहीं कर सकते हैं। और अगर आप इसको क्लियर करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को इंटरप्ट को यूज़ करना पड़ेगा। इसके बाद लास्ट पॉइंट ये है कि नॉर्मल मोड के साथ हम लोग आउटपुट कंपेयर यूनिट को इंटरप्ट जनरेट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं किसी भी टाइम में। बट अगर आप लोग आउटपुट कंपेयर से वेवफॉर्म्स को जनरेट करना चाहते हैं नॉर्मल मोड में, तो ये चीज़ यहाँ पर बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है, क्योंकि इस केस में हम लोगों का जो सीपीयू है वो बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम करता है। नेक्स्ट, आप लोग Timer काउंटर 2 के टाइमिंग डायग्राम को यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर ये हम लोगों का सीपीयू की फ्रीक्वेंसी है, मतलब कि इस फ्रीक्वेंसी से हम लोगों का जो सीपीयू है वो रन होगा और इसी से हम लोग अपने Timer को भी रन कर रहे हैं। बट यहाँ पर एक प्री स्केलर हम लोग यूज़ कर रहे हैं 8 का, मतलब कि जिस फ्रीक्वेंसी से आपका सीपीयू रन होगा वहीं से हम लोग अपने क्लॉक पल्स को लेंगे और उसको डिवाइड करेंगे 8 से। ठीक है, यहाँ पर जो प्री स्केलर है वो हम लोगों ने 8 लिया हुआ है।
तो बेसिकली यहाँ पर होगा क्या, हम लोगों का जो Timer है वो सीपीयू की फ्रीक्वेंसी को 8 से हम डिवाइड करते हैं, उससे जो फ्रीक्वेंसी आती है उस फ्रीक्वेंसी पे रन होगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हम लोगों का Timer काउंटर की वैल्यूज़ यहाँ पर हर एक क्लॉक पल्स के साथ इंक्रीज हो रही हैं। ठीक है, यहाँ पर आपकी ये जो वैल्यू है मैक्स माइनस वन है, मतलब कि 254 है, और उसके बाद यहाँ पर ये वैल्यू जो है वो मैक्स हो जाएगी, मतलब 255 यहाँ पर ये वैल्यू हो जाएगी। अब जैसे ही ये वैल्यू 255 होती है तो हम लोगों का जो Timer है वो ओवरफ्लो होता है, और ओवरफ्लो होके वो वैल्यू क्या होती है आपकी 255 से 0। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वैल्यू जो है हम लोगों की मैक्स या फिर 255 से बॉटम में जाएगी, मतलब कि ये वैल्यू इसके बाद ज़ीरो हो जाएगी। और मैंने आपको बताया था जैसे ही आपका Timer ओवरफ्लो होता है वैसे ही हम लोगों का यहाँ पर टी ओ वी टू मतलब कि Timer काउंटर ओवरफ्लो जो फ्लैग बिट है वो यहाँ पर सेट हो जाती है। तो आप देख सकते हैं जब तक ये वैल्यू 255 नहीं थी आपका टी ओ वी टू जो है वो ज़ीरो था, और जैसे ही आपका यहाँ पर Timer ओवरफ्लो हुआ और जिस क्लॉक पल्स के साथ आपका यहाँ पर जो वैल्यू है 255 से ज़ीरो हुई, उसी क्लॉक पल्स में आप लोगों का जो टी ओ वी टू है वो भी वन हो जाएगा। और ये जो है वैल्यू ये आपकी हमेशा वन ही रहेगी। इसके बाद चाहे वो ओवरफ्लो हो या ना हो, आप लोगों की ये वैल्यू हमेशा वन रहेगी। और इस वैल्यू को हम लोग यहाँ पर क्लियर फिलहाल नहीं कर सकते हैं। ये नॉर्मल मोड में मैं आपको बता रहा हूँ। नॉर्मल मोड में अगर आप इंटरप्ट यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आपका जो टी ओ वी टू है उसकी वैल्यू को आप यहाँ पर क्लियर नहीं कर सकते हैं। अगर आप इसको क्लियर करना चाहते हैं तो आप लोगों को लोकल इंटरप्ट को और ग्लोबल इंटरप्ट को यहाँ पर इनेबल करना पड़ेगा, तभी आप लोग इस पर्टिकुलर बिट को या फिर इस पर्टिकुलर फ्लैग को आप रीसेट कर सकते हैं। तो देखेंगे आगे आने वाली वीडियोस में हम लोग कैसे नॉर्मल मोड के साथ इंटरप्ट को यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल हम लोग टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं। सो नेक्स्ट हम लोग Timer टू के नॉर्मल मोड को समझ लेते हैं अपने ब्लॉक डायग्राम से। देखिए, मैंने इससे प्रीवियस वीडियो में भी आपको बताया है, Timer को रन करने के लिए हम लोगों को एक क्लॉक सोर्स की ज़रूरत होती है और Timer टू के केस में हम लोगों के पास दो ऑप्शंस हैं जिससे कि हम लोग Timer को रन कर सकते हैं। पहला यहाँ पर तरीका ये है कि जिस फ्रीक्वेंसी से आप लोगों का यहाँ पर सीपीयू रन हो रहा है वहीं से आप लोग अपनी फ्रीक्वेंसी ड्राइव कर लें, तो इसको बेसिकली हम लोग बोलते हैं सिंक्रोनस ऑपरेशन। सेकेंडली हम लोगों के पास दूसरा ऑप्शन यहाँ पर ये होता है कि आप लोग एक्सटर्नली यहाँ पर टी ओ एस सी वन और T O S C two number जो पिन्स हैं यहाँ पर अपना एक क्रिस्टल ऑसिलेटर लगाएं और जिस फ्रीक्वेंसी का आपका ये ऑसिलेटर होगा उसी फ्रीक्वेंसी से हम लोगों का ये जो Timer है वो रन होगा। ओके, और इसको हम लोग बेसिकली बोलते हैं असिंक्रोनस ऑपरेशन। तो फिलहाल हम लोग यहाँ पर असिंक्रोनस मोड को यूज़ नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर मैं जिस फ्रीक्वेंसी से आपका सीपीयू चलेगा उससे ही अपने Timer की फ्रीक्वेंसी को डिराइव करूँगा। ठीक है, तो सपोज करते हैं हम लोगों का जो सीपीयू है वो 8 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी पर रन हो रहा है तो बेसिकली हम लोग यहाँ पर 8 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी ही अपने Timer को देंगे और यहाँ पर हम लोग एक प्री स्केलर सर्किट यूज़ करेंगे। प्री स्केलर बेसिकली आप लोगों के फ्रीक्वेंसी को डिक्रीज़ करने के काम आता है, ठीक है। ये जो प्री स्केलर है इसकी कुछ प्री डिफाइंड वैल्यूज़ होती हैं और कौन सी वैल्यू आप यूज़ करना चाहते हैं उसके करस्पॉन्डिंग हम लोगों को यहाँ पर T C C R two register में अपनी कुछ बिट्स को सेट करना होता है। ये T C C R register को हम लोग बाद में समझेंगे तो आपको इजीली समझ आ जाएगा। फिलहाल सपोज आप लोग यहाँ पर जो है 8 प्री स्केलर यूज़ करना चाहते हैं तो बेसिकली होगा क्या, यहाँ से हम लोगों का 8 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी आएगी और ये जो 8 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी है वो 8 से डिवाइड हो जाएगी, तो यहाँ पर जो आउटपुट है वो हम लोगों को 1 मेगाहर्ट्ज़ मिलेगा और हम लोगों का जो Timer है वो 1 मेगाहर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी से अब रन करेगा। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हम लोगों का कंट्रोल लॉजिक है और इससे बेसिकली यहाँ पर तीन सिग्नल्स जनरेट हो रहे हैं। यहाँ पर आपका पहला काउंट है, दूसरा क्लियर है और तीसरा डायरेक्शन है। तो तीनों को वन बाय वन हम समझ लेते हैं। यहाँ पर जो हम लोगों का काउंट सिग्नल है वो बेसिकली Timer की वैल्यू को इंक्रीमेंट या फिर डिक्रीमेंट करने के काम आता है। सेकेंडली ये जो क्लियर है आप लोगों का, ये बेसिकली Timer को रीसेट करने के काम आता है। और इसके बाद जो डायरेक्शन है ये बेसिकली डिफाइन करता है आप लोगों के Timer की डायरेक्शन को। मतलब कि हम लोगों के Timer की जो वैल्यूज़ है वो इंक्रीमेंटिंग होगी या फिर डिक्रीमेंटिंग होगी, ये चीज़ बेसिकली आपका जो डायरेक्शन सिग्नल है वो बताता है। और यहाँ पर मैंने आपको पहले भी बताया है जो डायरेक्शन है वो बेसिकली डिपेंड करती है आपके मोड ऑफ ऑपरेशन पे। तो फिलहाल हम लोगों का यहाँ पर जो मोड है वो नॉर्मल मोड है और नॉर्मल मोड में आपका जो डायरेक्शन है वो हमेशा इंक्रीमेंटिंग होगी। और यहाँ पर एक चीज़ और आपको ध्यान देनी है, कौन सा मोड आप यहाँ पर यूज़ करना चाहते हैं। हम लोगों के पास बेसिकली चार मोड्स हैं। इन चार मोड्स में कौन सा मोड आप बेसिकली यूज़ करना चाहते हैं ये भी हम लोग अपने T C C R register में दो बिट्स होती हैं उनके थ्रू बताते हैं, ठीक है। ये T C C R register जिस समय हम कवर करेंगे उस समय आपको सब क्लियर हो जाएगा। इसके बाद हम लोगों का जो T C N T two है इसकी जो इनिशियल वैल्यू है वो होती है ज़ीरो और आपका जो ओ सी आर एन या फिर ओ सी आर टू जो है इसकी भी इनिशियल जो वैल्यू होती है वो ज़ीरो होती है। ये दोनों की जो बाय डिफ़ॉल्ट वैल्यूज़ हैं वो ज़ीरो हैं। फाइन। नेक्स्ट, इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर ध्यान देना है, हम लोगों के T C N T two में जो भी वैल्यूज़ होती हैं वो वैल्यूज़ बेसिकली हम लोग तीन वैल्यूज़ से कंपेयर कर सकते हैं। यहाँ पर ज़ीरो से इसको हम कंपेयर कर सकते हैं, 255 या फिर ज़ीरो एक्स एफ एफ से इसको कंपेयर कर सकते हैं और ओ सी आर टू रजिस्टर में जो भी वैल्यू होगी उससे कंपेयर कर सकते हैं। ओके, तो नॉर्मल मोड में हम लोगों को यहाँ पर बॉटम से या फिर ज़ीरो से इसको कंपेयर करने की ज़रूरत नहीं होती है। बेसिकली यहाँ पर हम लोग ज़ीरो एक्स एफ एफ और ओ सी आर टू रजिस्टर में जो वैल्यू है उससे इसको कंपेयर करते हैं। और सेकेंडली आपको यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान देनी है, नॉर्मल मोड में हम लोगों का ये जो बस है, ठीक है, ये वाली जो बस है ये एक्टिव नहीं रहती है, मतलब इसका कोई भी यहाँ पर फ़िलहाल यूज़ नहीं होगा नॉर्मल केस में। मतलब कि जब भी हम लोगों का यहाँ पर कंपैरिजन होगा उसका जो भी रिजल्ट आएगा वो हम लोगों के सिर्फ वेवफॉर्म जनरेटर में जाएगा, ठीक है। ये जो चीज़ है ये आपके कंट्रोल लॉजिक तक नहीं पहुँचेगी, क्योंकि ये जो सिग्नल है ये बेसिकली आप लोगों के Timer के रिजोल्यूशन को डिफाइन करता है। और नॉर्मल मोड में हम लोगों का जो Timer है उसका रिजोल्यूशन हमेशा मैक्स रहता है, मतलब कि 0 से 255 के बीच में ही रहता है। तो ये जो चीज़ है ये आप लोगों की यहाँ पर फ़िलहाल एक्टिव नहीं रहेगी। ओके, सो नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कैसे Timer 2 यहाँ पर काम करेगा। देखिए, जैसे ही आपकी यहाँ पर फर्स्ट क्लॉक पल्स आएगी वैसे ही हम लोगों का जो कंट्रोल लॉजिक है वो अपने सिग्नल्स को जनरेट करेगा और T C N T two की जो वैल्यू है वो 0 से 1 हो जाएगी। इसके बाद हम लोग अपनी T C N T two की वैल्यू को कंपेयर करेंगे ओ सी आर टू रजिस्टर से और ज़ीरो एक्स एफ एफ से, ठीक है। इनिशियली हम लोगों ने ओ सी आर टू की वैल्यू जो है वो 0 की है, तो यहाँ पर आप लोगों का जो कंपेयर मैच है वो फॉल्स है, तो आपको यहाँ पर कोई भी सिग्नल नहीं मिलेगा। सिमिलरली यहाँ पर जो T C N T two है उसकी वैल्यू 1 है और इसको हम कंपेयर कर रहे हैं ज़ीरो एक्स एफ एफ से, तो ये भी आप लोगों का इक्वल नहीं है, तो आपको यहाँ पर भी कोई सिग्नल नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इसके बाद आप लोगों की यहाँ पर सेकंड पल्स आएगी। सेकंड पल्स के साथ हम लोगों का ये जो वैल्यू है ये इंक्रीमेंट होगी बाय 1, तो ये वैल्यू आपकी 2 हो गई। अगेन हम लोग यहाँ पर कंपैरिजन करेंगे और उसके बाद अगेन यहाँ से पल्सेस आती रहेंगी। अब जैसे ही आप लोगों के T C N T two की वैल्यू 255 होगी, वैसे ही आप यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला कंपैरिजन तो हमारा फॉल्स ही होगा। यहाँ पर ये 255 जो है वो ज़ीरो एक्स एफ एफ के इक्वल हो चुका है, तो इस केस में आप लोगों का यहाँ पर एक सिग्नल जनरेट होगा और जैसे ही ये सिग्नल यहाँ पर आएगा हम लोगों का जो कंट्रोल लॉजिक है वो क्लियर सिग्नल को यहाँ से एक्टिवेट कर देगा, ठीक है। मतलब कि 255 वैल्यू होने के जस्ट बाद हम लोगों का यहाँ पर ये क्लियर हो जाएगा और इसी को हम लोग यहाँ पर ओवरफ्लो बोलते हैं। और ओवरफ्लो होने के साथ साथ हम लोगों का यहाँ पर जो टी ओ वी टू है ये बेसिकली आप लोगों का फ्लैग बिट है, timer counter overflow flag bit है, ठीक है। तो जैसे ही आप लोगों का Timer काउंटर यहाँ से ओवरफ्लो होता है, मतलब 255 से वैल्यू इसकी जैसे ही क्लियर होके ज़ीरो होती है, उसी कंडीशन में या फिर उसी क्लॉक साइकिल में हम लोगों का टी ओ वी टू जो है ये भी 1 सेट हो जाएगा। और ये 1 सेट होने के बाद हम लोग इसको खुद से क्लियर नहीं कर सकते हैं, ये मैंने आपको पहले भी बताया है, खुद से हम इसको क्लियर नहीं कर पाएंगे या फिर इसको हम लोग ज़ीरो सेट नहीं कर सकते हैं। अगर ऐसा आप करना चाहते हैं तो उसके लिए हम लोगों को यहाँ पर इंटरप्ट्स को यूज़ करना पड़ेगा।
और इंटरप्ट के लिए सबसे पहले आप लोगों को लोकल और ग्लोबल इंटरप्ट्स को इनेबल करना होगा और जो करस्पॉन्डिंग आपका आईएसआर है जब वो एग्जीक्यूट होगा तो उसके बाद ऑटोमेटिकली आपका ये जो फ्लैग बिट है वो रिसेट हो जाती है या फिर ज़ीरो हो जाती है, ठीक है। तो फिलहाल हम लोगों को यहाँ पर एक बेसिक ओवरव्यू लेना है, आगे हम इंटरप्ट्स के बारे में बात करेंगे, ठीक है। अब इसके बाद जैसे ही आप लोगों की यहाँ पर वैल्यू ज़ीरो हुई, आप देख पाएंगे हम लोगों का ओ सी आर टू की वैल्यू भी ज़ीरो है। तो नेक्स्ट टाइम में आप लोगों का यहाँ पर जो ये कंपैरिजन है ये ट्रू हो जाएगा। और जैसे ही ये कंपैरिजन आपका ट्रू हुआ, यहाँ पर हम लोगों का वेव फॉर्म जनरेटर में सिग्नल जाएगा, ठीक है। और इसके थ्रू आप लोग चाहें तो आपका जो ओ सी एन या फिर ओ सी टू जो पिन है, यहाँ पर अपनी वेव फॉर्म्स को आप जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। अब इन वेव फॉर्म्स को जनरेट करने के लिए और कंट्रोल करने के लिए हम लोगों के पास T C C R two में दो अलग से बिट्स होती हैं। तो T C C R N जो रजिस्टर है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर है, तो इसको हम लोग समझेंगे तो आपको सारी चीज़ें यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो जिस समय आप लोगों का T C N T two की value O C R N two के बराबर होती है, उस समय आप वेव फॉर्म्स तो जनरेट कर ही सकते हैं। इसके साथ ही आप लोग यहाँ पर चाहें तो कंपेयर मैच इंटरप्ट को यहाँ पर ट्रिगर कर सकते हैं, बट मैंने आपको पहले भी बताया है नॉर्मल मोड के साथ कंपेयर मैच इंटरप्ट को यहाँ पर यूज़ करना बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं होता है, ओके। तो इसके बाद अगेन वही चीज़ आपकी यहाँ पर होगी, फिर जो वैल्यू है वो ज़ीरो से टू फिफ्टी फाइव जाएगी, फिर अगेन आपका यहाँ पर ओवरफ्लो होगा, ओवरफ्लो होने के बाद फिर से यहाँ पर कंपैरिजन जो है वो मैच कर जाएगा, तो आप यहाँ से चाहें तो वेव फॉर्म्स को जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों की एक बेसिक फंक्शनिंग है Timer 2 के नॉर्मल मोड की। सो I hope आप लोगों को इतनी चीज़ें समझ आ गई होंगी। फिर भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नॉर्मल मोड से रिलेटेड अपने जितने भी रजिस्टर्स हैं उनके बारे में देखेंगे। सो बने रहिएगा आप लोग मेरे साथ। बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ आप लोग ज़रूर शेयर करें जो इस टेक्नोलॉजी को सीखना चाहते हैं। So thank you so much for watching. जय हिंद, जय भारत।